आज से 15 साल पहले शुरुआत हुई India के एक ड्रीम प्रोजेक्ट की, जिसका नाम था Gujarat international financial tech city, जिसको gift City के नाम से भी जाना जाता है। ये India का सबसे बड़ा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन से रिलेटेड प्रोजेक्ट था, लेकिन जिसकी शुरुआत आज से 15 साल पहले हो गई, अब वो प्रोजेक्ट कहाँ पहुंचा, कहाँ है ये प्रोजेक्ट सिचुएटेड, इंटरनेशनल सिग्निफिकेंस क्या है इसका, ये सब जानेंगे हम इस वीडियो में। Stay tuned till the end of this video. इसका कंसेप्ट ले किया गया था 2007 में बाय मिस्टर नरेंद्र मोदी, जो कि तब गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे, एंड 2012 में इसका फाउंडेशन स्टोन भी ले कर दिया गया था। कहाँ है ये gift City? नाम से तो आपने गेस कर ही लिया, यस, गुजरात में ही सिचुएटेड है। ये एक्चुअली अहमदाबाद और Gandhinagar के बीच में सिचुएटेड है एंड इसकी लोकेशन बहुत ही खास तरीके से स्ट्रैटेजिकली चूज की गई है। ये 12 किलोमीटर्स है from the Ahmedabad international airport and 6 kilometres है Gandhinagar से भी। साबरमती रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है और तो और आगे आने वाली मेट्रो लाइन्स या बुलेट ट्रेन से भी कनेक्टिविटी इसकी बहुत अच्छी होगी। 886 एकड़ ऑफ लैंड पे ये पूरा प्रोजेक्ट सिचुएटेड है। अब हम बात करते हैं कि ये gift City बन क्यों रही है, इसका पर्पस क्या है। Because India wants to become central business districts like London, Paris, Hong Kong, Singapore and Dubai. ये एक ऐसे सेंटर्स हैं जहां पर फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को इंटरनेशनली केटर किया जाता है। एक बड़ा हब, जैसे एक शॉपिंग मॉल में आपको सारी ही चीजें एक ही फैसिलिटी के अंदर मिल जाती है, वैसे ही एक ऐसा हब है जहां पर हमें सारी ही फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस की फैसिलिटी एक ही हब के अंडर मिलेगी, जो कि India बनना चाहता है। GIFT City का ये प्रोजेक्ट बहुत ही बड़ा है, तो एक फेज में तो होने से रहा। तो इस प्रोजेक्ट को डिवाइड किया गया था तीन हिस्सों में, जिसकी शुरुआत 2012 से 2016 में हुई, जहां पर जो हमारा ग्राउंड वर्क है उसकी शुरुआत की गई थी। 2016 से 2020 में एक स्टेप फॉरवर्ड सिटी की सेटअप को और तो और कुछ ऑपरेशंस को शुरू करने की भी बात की गई थी। 2020 से 2024 में इस प्रोजेक्ट की completion and full fledge operations की बात की गई थी। Now that we are in third stage, it becomes very important ताकि हमें इस GIFT City के बारे में पता हो, because जितना ज़्यादा ये प्रोग्रेस करेगा उतना ही ज़्यादा हमें न्यूज़ में सुनने को भी मिलेगा एंड हमें पता लगेगा कि इसका पर्पस हमारी लाइफ में क्या है। ये GIFT City एक्चुअली दो हिस्सों में डिवाइडेड है। One is the international segment and another is the domestic segment. Domestic segment में सारे ही हमारी इंडियन कंपनीज रजिस्टर्ड होंगी, वहीं पर इंटरनेशनल में इंडियन साथ के साथ इंटरनेशनल कंपनीज भी रजिस्टर होंगी जो अपने ऑपरेशंस को कैरी फॉरवर्ड करेंगी। इसके अलावा हमारी residential, commercial and social buildings इस पूरे ही एरिया में डिवाइड की जाएंगी ताकि लोगों के लिए सिर्फ काम करने के लिए ये सिटी बेटर ना हो, बल्कि इन्हें रहने के लिए भी बहुत बेटर हो। जैसे चंडीगढ़ को कहते हैं एक प्लान्ड सिटी, वैसे ही गुजरात की इस GIFT City को कहा जाएगा स्मार्ट सिटी, क्योंकि इस सिटी की स्टार्टिंग में ही कुछ चीजों का खास ध्यान रखा गया है, जैसे कि water recycling plant, optical fiber communication, automated waste collection system, dedicated power station and city cooling level systems जैसे सेंटर्स को मेक किया गया है ताकि ये सिटी काफी ज्यादा बेनिफिशियल हो for the people who are going to stay in this. अब हम जानते हैं कि इस GIFT City से क्या फायदा होगा, क्या हो रहा है आजकल इस GIFT City में। तो सबसे पहले तो मैं बताऊं, इसी साल मिस्टर नरेंद्र मोदी ने शुरुआत करी है इंडियन इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज की।
अब ये एक्सचेंज एक्चुअली केटर करता है गोल्ड को। As we all know India largest importer है गोल्ड का एंड हम लोग एक्चुअली गोल्ड के प्राइस को लेते हैं, उसको सेट नहीं करते। पर इस एक्सचेंज के इंडिया में आने से होगा ये कि हम उसकी डिमांड एंड सप्लाई को टू सम एक्सटेंट कंट्रोल कर पाएंगे एंड वहीं से हम बनेंगे from gold price takers to gold price setters, जो कि इंडिया के लिए एक बहुत ही अच्छी और बड़ी अचीवमेंट होगी। इसके अलावा जब इस साल का यूनियन बजट अनाउंस किया गया था तब भी फाइनेंस मिनिस्टर ने क्लियरली ले डाउन किया था कि यहाँ पर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर्स जैसी फैसिलिटीज को भी शुरुआत की जाएगी। और तो और एनएसई और बीएसई की जो सब्सिडरीज हैं, एनएसई, आईएफएससी एंड बीएसई की आईएनएक्स, इनको भी यहाँ पर सेटअप कर दिया गया है ताकि अब जो हमारी ट्रेडिंग है वो इन इंटरनेशनल सेगमेंट्स के थ्रू हो सके। सिंगापुर स्टॉक एक्सचेंज भी यहाँ पर रजिस्टर हो चुकी है विद कोलैबोरेशन विद एनएसई का IFSC subsidiary. But the point is कि ये कंपनीज, सेंटर्स एंड एक्सचेंजेस का GIFT City में ऑपरेट करने का फायदा क्या होगा? ये एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन है, तो यहाँ गवर्नमेंट उनको कुछ सब्सिडीज एंड कुछ टैक्स एग्जम्पशंस भी देंगी जिससे कि ऑपरेशंस बहुत ही स्मूथ तरीके से कैरी आउट हो सके। और तो और जो ट्रांजैक्शंस इंडिया से बाहर होती थी, अगर वो भी हम इंडिया में ही केटर कर पाएं तो इंडिया का dream of becoming the financial hub is not that far away. अब हम बात करते हैं प्रॉब्लम्स की, क्योंकि GIFT City के बारे में क्या है, क्या कर रही है, क्या बेनिफिट्स हैं, बट कहाँ तक पहुंची, तो ऑफकोर्स इसका थर्ड स्टेज थोड़ा सा तो डिलेड है बिकॉज हमारे पास 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस भी आए, जीएसटी, डीमोनेटाइजेशन, कोविड नाइन्टीन, इन सारी ही चीज़ों को ध्यान में रखते हुए प्रोजेक्ट थोड़ा सा डिलेड मोड में दिख रहा है। लेकिन इसके अलावा यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि मोस्टली जो ऑफिसेज यहाँ पर आए हैं वो या तो भी रजिस्टर हुए हैं, उन्होंने ऑपरेशंस शुरू नहीं किए, जो रजिस्टर्ड हुए भी हैं उनकी काफ़ी फुल स्ट्रेंथ यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, एंड अगर कोई ऑफिस है भी तो पूरा ऑफिस की जगह लेने की बजाय शायद एक रूम ही लिया है to cater to their operations. इसका मतलब फुल फ्लेजेड ऑपरेशंस शुरू करने में अभी भी यहाँ पर बहुत टाइम है। दूसरी प्रॉब्लम की अगर मैं बात करूँ तो हांगकांग, सिंगापुर, पेरिस, इन सभी की जो ट्रांजैक्शंस के वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा हैं एंड इनके पास जो एसेट्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन अगर मैं इंडिया में उनको कंपेयर करूँ हमारे एनएसई और बीएसई की सब्सिडरीज से, तो वहाँ पर अभी ये वॉल्यूम्स काफ़ी कम है एंड एक्चुअली ये अभी लॉस भी फेस कर रहे हैं, जो जायज़ है बिकॉज फुल ऑपरेशंस नहीं हुए हैं तो वॉल्यूम्स अभी देखने को नहीं मिलेंगी, लोग धीरे धीरे ही इस जगह पर आएंगे। तीसरी प्रॉब्लम है सोशलाइजेशंस की, बिकॉज यहाँ पर अभी भी जो लोग काम करते हैं वो काम करने के बाद वापस अहमदाबाद या Gandhinagar चले जाते हैं बिकॉज यहाँ की सोशल लाइफ एकदम डेड है एंड एंजॉय करने के लिए बहुत ज़्यादा प्लेसेस है नहीं। GIFT City एक बहुत ही बड़ा एंड इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, तो इसमें टीथिंग प्रॉब्लम्स होना तो आम सी ही बात है, लेकिन it is targeting to become centre business district which is a very big thing. And जिस तरीके से इंडिया प्रोग्रेस कर रहा है, कोई बड़ी बात नहीं है कि वो आने वाले टाइम में सिंगापुर के बिजनेस सेंटर को भी टफ कंपटीशन दे सके। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, मैक्सिमम लोगों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी पता चले इंडिया में इस GIFT City के प्रोजेक्ट के बारे में एंड उनकी भी नॉलेज और ज़्यादा इन्हांस हो सके। Thank you.